youtube channel स्टार्ट कैसे करना चाहिए, उस पर किस तरह का कंटेंट करना चाहिए जिससे आप पैसे कमा सकें।
मेरा जो काम था बेसिकली मैं सेल फोन में काम करता था, मेरी मोबाइल की शॉप थी। कोविड आया था ना, तो कोविड में घर में बैठ के फारिग होके tiktok पे आया, तो अल्लाह पाक ने दिनों ही में इज़्ज़त देना अता कर दी। youtube की मेरी प्रॉपरली प्रोफेशनली जो पहली वीडियो थी वो मैंने सिर्फ अपनी ही शॉप में सुबह सात बजे आके ग्रीन स्क्रीन पर रिकॉर्डिंग करता। सब्सक्राइबर और वॉच टाइम परचेज़ करना ये बहुत बड़ी हिमाकत है। कोई भी सब्सक्राइबर है वो कोई नंबर नहीं है, वो जीता जागता इंसान है। आप उसे ख़रीदें नहीं बल्कि उसे जीतें।
शॉप छोड़ने के बाद आपने अपनी ऑनलाइन शॉप शुरू की और साथ में youtube पे फुल टाइम काम करते हैं। क्या ये कैरियर बेटर था या वो पिछला कैरियर बेटर था?
शहजाद भाई, इस कैरियर में मुझे अल्लाह ताला ने वो कुछ अता किया जिसका मैंने कभी गुमान भी नहीं किया।
वैसे जो बड़े चैनल्स आपने जिनकी स्टोरी सुन की हो, इनमें से किसी ने सबसे बड़े चार्जेस किसी ब्रांड से लिए हों तो कितने पैसे लिए होंगे?
एक अच्छे youtube channel पर एक प्रमोशन के 20-30 लाख रुपए भी आराम से ले सकते हैं।
अगर किसी शख्स ने ई कॉमर्स का बिज़नेस करना हो, आपके ख्याल में कितनी उसकी कॉस्ट आती है स्टोर सेटअप करने की?
पाँच से दस लाख की इन्वेस्टमेंट में कर सकते हैं।
अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है सब दोस्त ठीक ठाक होंगे, ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों, आज हमारे साथ एक मशहूर यूट्यूबर, मशहूर जो टेक के एक्सपर्ट हैं, faisal shabbir साहब हमारे पॉडकास्ट में गेस्ट हैं। आज हम इनसे बात करेंगे कि ये जो काम करते हैं क्या दूसरों के लिए ये काम सूटेबल है कि नहीं है। कई लोगों के जहन में सवाल रहते हैं कि जो टेक की जो gadgets हैं, अगर ऐसी gadgets के reviews वाले चैनल्स बनाए जाएं तो ये चैनल्स कैसे काम करते हैं, इनके अंदर क्या आउटपुट आ सकती है। तो हम आज इंशाल्लाह इसी मौज़ू पे बातचीत करेंगे, youtube channel स्टार्ट कैसे करना चाहिए, उस पर किस तरह का कंटेंट करना चाहिए और भी किस किस तरह के आइडियाज़ इस पर आ सकते हैं जिन पे आप किसी खास निश में काम करें, खाली टेक के reviews ना करें, कुछ और भी करें, तो क्या कुछ पॉसिबल है जिसमें जिससे आप पैसे कमा सकें। तो आज के गेस्ट हमारे साथ हैं मौजूद faisal shabbir साहब। फैसल भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे शो में तशरीफ़ लाने का।
शहजाद भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इनवाइट किया, आपका मरहून मिन्नत हूँ। आपको काफ़ी मैंने वेट करवाया, उसके लिए शर्मिंदा हूँ।
अच्छा, नहीं कोई मसला नहीं, यकीन कीजिए आपका वक्त दे देना हमारे लिए बहुत अहम है। मुझे बड़ी खुशी है कि आज हम बात कर रहे हैं इस मौजू पे और हमारी जो ऑडियंस है ये इंशाल्लाह बहुत सारी नई चीज़ें लर्न करेगी यहाँ से
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह।
अच्छा फैसल भाई, सबसे पहली बात बताइएगा, जो मैं खुद मैं क्यूरियस क्यूरियस हूँ कि आपने कब स्टार्ट किया था चैनल, इसकी जर्नी क्या थी?
जर्नी बिल्कुल सिंपल और शॉर्ट सी है, मैं पहले भी बता चुका हूँ कई पॉडकास्ट में। जब कोविड आया था ना, तो कोविड में हम लोग दुकानदार हैं, तो घर में बैठ के फारिग होके तो बच्चा लोग tiktok यूज़ करते थे, तो हम भी उनको tiktok यूज़ करते हुए देखते हुए tiktok यूज़ करने लग पड़े। तो उस पर जब मैंने देखा ना कि जो लोग इस्लामिक कंटेंट बना रहे हैं, जैसे हमारे साथ सनाउल्लाह भाई हैं, वो मेरी इंस्पायरेशन बने। तो उनको देखते हुए मैंने भी सोचा कि मैं भी tiktok पे आता हूँ, इस्लामिक कंटेंट बनाता हूँ, इससे सवाब भी मिलेगा और अल्लाह ताला ने इज़्ज़त देनी तो इज़्ज़त भी मिल जाएगी। तो बस मैंने कोविड में स्टार्ट लिया, tiktok पे आया, तो अल्लाह पाक ने दिनों ही में इज़्ज़त देना अता कर दी, तो वो बाकी सब कुछ आपके सामने।
माशाल्लाह, ज़बरदस्त। मैंने खुद देखा आपके चैनल ग्रो करते हुए, बिल्कुल स्टार्ट से मैं इसको फॉलो कर रहा था। आप शायद नहीं जानते मैं इसको फॉलो करता हूँ, तो मैंने इसको शुरू से देखा था कैसे ग्रो कर रहा है चैनल, कैसा कंटेंट बनाते हैं। स्पेशली जो आपने नया स्टूडियो बनाया था, तो इस स्टूडियो के आपने क्या क्या चीज़ें लगाई, कितने की लगाई चीज़ें, कैसे लगाई, क्या सेटअप किया, ये दिखाया था। तो ये वीडियो मेरे छोटे भाई ने मुझे भेजी थी। मेरे मेरे छोटे भाई भी रिकॉर्डिंग करते हैं, उन्होंने वीडियो भेजी कि देखें ये सेटअप है, ये बड़ा अच्छा सेटअप है, मुझे बड़ा पसंद आया।
तो शहजाद भाई, ये जो स्टूडियो वाली कहानी है ये बहुत देर के बाद आती है। जब कोविड चला गया तो दोबारा शॉप्स वगैरह ओपन हो गई। तो मेरा जो काम था बेसिकली मैं सेल फोन में काम करता था, मेरी मोबाइल की शॉप थी।
अच्छा।
तो कुछ अर्सा गुजरा, tiktok पे काम करते रहे, तो माशाल्लाह हमारी जो रीच थी वन मिलियन ऑडियंस तक पहुंच गए।
हम्म।
उसके बाद फिर दो चार मेरे इंटरव्यू हुए, तो उन इंटरव्यू में लोगों ने बोला कि आप youtube पर क्यों नहीं आते, इसे अपनी कमाई का ज़रिया क्यों नहीं बनाते, अल्लाह ने आपको इज़्ज़त भी दी है, फेम भी दिया है। तो फिर मैंने अपना youtube channel बनाया। तो youtube channel को तकरीबन पाँच से छः माह लग गए। उसके बाद मैंने अपना पहला स्टूडियो बनाया। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा बता दूँ अपनी ऑडियंस को कि जब मैंने अपना youtube channel स्टार्ट किया, tiktok वाली वीडियो तो मैं कभी घर की छत पे, कभी कमरे में, कभी कहीं पे बना लेता था, कभी बैठक में बैठ के बना लेता था। लेकिन जो youtube की मेरी प्रॉपरली प्रोफेशनली जो पहली वीडियो थी वो मैंने सिर्फ अपनी ही शॉप में सुबह सात बजे आके ग्रीन स्क्रीन पर रिकॉर्डिंग करता और नौ बजे छोटा भाई आ जाता, दूसरी शॉप प्रॉपरली ओपन हो जाती थी। मतलब दो घंटे में सुबह सुबह सारा काम करता था।
मैंने ये चंद एक वीडियोज़ आपकी देखी थी, शॉप पे बैठ के रिकॉर्ड करते थे, बिल्कुल मैं इससे वाकिफ़ हूँ।
हाँ।
और एक चीज़ ये पूछनी थी कि आपने जब ये चैनल स्टार्ट किया था, तो मेरा सिली क्वेश्चन है, लेकिन चूँकि मोस्टली लोग पूछते हैं, मैं इसलिए पूछना चाहता हूँ कि आपने इसको मोनेटाइज करवाया था?
नहीं शहजाद भाई, बिल्कुल भी नहीं। इन तर, इन चीज़ों की तरफ ध्यान कभी गया ही नहीं, ना कभी ऐसा माइंड था। और अल्लाह ताला का खौफ दिल में है, अल्लाह का शुक्र है, अपने बलबूते पे दिन रात मेहनत की है। पहले तीन चार महीने तो मैंने सोचा ही नहीं कि सब्सक्राइबर कितने आ रहे हैं, व्यूज़ कितने आ रहे हैं। बस ये बड़े लोगों से सुना हुआ था कि आपने कंसिस्टेंसी से काम करना है, तो बस मैंने उसी को फॉलो किया। तो वो हर रोज़ वीडियो लगाई, वो ऐसा टॉपिक चूज़ किया जिसकी मार्केट में डिमांड थी, लोगों का प्रॉब्लम को सॉल्व किया, और अल्लाह का शुक्र है दो से तीन महीने में मेरा चैनल ऑटोमेटिकली मोनेटाइज हो गया।
अच्छा, मैं खुद लोगों से कहता हूँ भाई मोनेटाइज मत करवाइए, वो फेक किस्म के व्यूज़ होंगे आपके चैनल पे, स्टार भी पड़ सकते हैं। तो अगर कंसिस्टेंटली आप काम करते हैं खुद चल जाएगा चैनल। अभी मैंने
शहजाद भाई आपकी बात काटता हूँ यहाँ पे, देखें ना, मोनेटाइजेशन करवाना, सब्सक्राइबर और वॉच टाइम परचेज़ करना, ये बहुत बड़ी हिमाकत है। देखें कोई भी सब्सक्राइबर है वो कोई नंबर नहीं है, वो जीता जागता इंसान है। आप उसे ख़रीदे नहीं बल्कि उसे जीते हैं।
यस, और दूसरी बात शायद इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये अच्छी बात भी नहीं है कि आप बाय करें, डिसीव कर रहे हैं, हम उसके सिस्टम को डिसीव करते हैं, तो शायद ये अच्छी बात ना हो। अच्छा फैसल भाई, आप आप कई चीज़ों के रिव्यूज़ करते हैं, तो क्या हमेशा आप चीज़ों के रिव्यूज़ ही करते हैं कि और किस्म का कंटेंट भी बनाते हैं?
नहीं शहजाद भाई, मेरी मेन स्ट्रीम शहजाद भाई मेरी मेन स्ट्रीम वीडियोस बहुत सारी बनती हैं जिन पे टिप्स ट्रिक्स वगैरह मैं बताता हूँ। इंस्टाग्राम, facebook, tiktok, इनके मसले मसाइल, इनमें आने वाले नए फीचर्स, आजकल एआई का ट्रेंड है, एआई पे मेरी बहुत सी वीडियोज़ हैं। मेरा जो मेन चीज़ है ना वो मेन स्ट्रीम कंटेंट है, उसके अंदर हफ्ते में एक दो वीडियोज़ जो होती है वो प्रमोशन होती हैं, ब्रांड कोलेब्रेशन होती हैं।
हो हो ये ब्रांड्स आपको खुद से अप्रोच करते हैं कि आप इसकी उनकी प्रमोशन कीजिए?
जी शहजाद भाई, अल्लाह का शुक्र है आज तक किसी को मैंने खुद आउटरीच नहीं किया, अल्लाह ताला खुद ही ब्रांड्स अता कर रहा है। अपना जो काम करता हूँ उस काम में पूरी जान डालने की कोशिश करता हूँ। आपने मेरी वीडियोस देखी है, मेरा काम देखा है, एडिटिंग देखी है, किया है।
बहुत बेहतरीन।
इसको जब लोग देखते हैं, ब्रांड देखते हैं तो ऑटोमेटिकली आते हैं। मैंने आज तक किसी ब्रांड को खुद अप्रोच नहीं किया।
अच्छा, आपने इससे पहले की थी अपनी मोबाइल फ़ोन की शॉप, और उसके बाद आप मोस्टली काम करते यहाँ पे नज़र आते हैं, क्या आज भी आपकी शॉप मौजूद है?
जी शहजाद भाई, शॉप मेरी मौजूद है, वो छोटे भाई के हैंड ओवर कर दी थी। मैं इस वक्त फुली टाइम अपने youtube को दे रहा हूँ, ऑनलाइन फील्ड को दे रहा हूँ, जिसमें मैं इंस्टाग्राम, tiktok, youtube, लिंक्डइन वगैरह पे काम कर रहा हूँ। यहाँ पे अल्लाह का शुक्र है ब्रांड प्रमोशंस आ जाती हैं, चैनल मोनेटाइज्ड हैं। इसके अलावा मेरा अपना स्टोर है C M shop dot P K, तो माशाल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है। तो मैं इस वक्त टोटली अपना काम ऑनलाइन कर रहा हूँ।
बिल्कुल ठीक है। अच्छा, एक बात जो मैं पूछना चाह रहा था ना, असल में शॉप का हवाला इसलिए दिया, शॉप छोड़ने के बाद आपने अपनी ऑनलाइन शॉप शुरू की और साथ में youtube पे फुल टाइम काम करते हैं, क्या ये कैरियर बेटर था या वो पिछला कैरियर बेटर था?
शहजाद भाई, इस कैरियर में मुझे अल्लाह ताला ने वो कुछ अता किया जिसका मैंने कभी गुमान भी नहीं किया। यकीन करें अल्लाह पाक ने बहुत इज़्ज़त भी दी, रिस्क भी अता किया, शोहरत भी आपके सामने है और ग्रोथ भी आपके सामने है। अगर मैं लोकल बिज़नेस को और इस बिज़नेस को कंपेयर करूँ तो मुवाज़ना कर ही नहीं सकते हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है, जैसे देखें लोकल बिजनेस में तो लोकल लोग आएंगे या कुछ लोग शायद दूसरे शहरों से थोड़े बहुत आए तो देखें, लेकिन अगर आप ऑनलाइन काम करते हैं तो उसके तो अच्छे खासा उसका ट्रेंड होगा। ऑनलाइन तो पूरा Pakistan आपकी समझ लीजिए ऑडियंस।
ग्राउंड इसमें इसमें ग्राउंड बड़ा हो जाता है ना, ग्राउंड काफ़ी बड़ा हो जाता है। लोकल मार्केट में अगर दस लोग हैं तो ऑनलाइन मार्केट में आपके सामने अनलिमिटेड जो है ना ऑडियंस मौजूद है, जिसको आप कैच कर सकते हैं, जिसके साथ आप बिजनेस ले सकते हैं।
अच्छा, मैं ना लोगों से कहता हूँ कि Pakistan के अंदर ई कॉमर्स में लोगों को काम करना चाहिए। उसकी वजह यह है, Pakistan में देखिए जो फ्रीलांसिंग की मार्केट है इसमें तकरीबन दो से ढाई अरब डॉलर की मार्केट है पाकिस्तानी मार्केट, लेकिन जो डोमेस्टिक ई कॉमर्स की मार्केट है ये पाँच अरब डॉलर की है इस वक्त। यानी इतनी बड़ी मार्केट है Pakistan में, आप अगर ऑनलाइन चीज़ें सेल करते हैं उसकी मार्केट बहुत बड़ी है। आपने ये ई कॉमर्स स्टोर शुरू कब किया था?
ई कॉमर्स स्टोर शहजाद भाई तकरीबन ढाई साल हो चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इससे बहुत रिज़्क़ कमाया है, अपनी सोच से भी ज़्यादा रिज़्क़ अल्लाह ने अता किया है। और मैं लोगों को यही मशवरा दूंगा कि अगर आपके पास कोई भी ऐसी शॉप है, उसमें आपके पास ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जिन्हें आप ऑनलाइन जाके सेल कर सकते हैं, तो आपको अपनी शॉप के साथ साथ अपना ऑनलाइन स्टोर लाजमी बनाना चाहिए।
बिल्कुल ठीक है। अब ये जर्नी थोड़ी सी बतानी है आपने कि आपने क्या क्या किया था इन फैक्ट्री अपने ऑनलाइन स्टोर को चलाने के लिए। स्टोर कहाँ पे बनाया था, लाइक शॉपिफाई पे या वर्डप्रेस पे, और इसके बाद ये प्रोडक्ट्स कौन सी हैं, कहाँ से लेते हैं, सोर्स कहाँ से करते हैं, बेचते कहाँ पे हैं? तो लोग अगर ऐसे कुछ और चीज़ें बेचना चाहें किसी और निश में, वो क्या करें?
शहजाद भाई, मेरा जो मैंने आपको बताया कि मेरी एक शॉप जो मैंने अपने छोटे भाई के हैंड ओवर कर दी थी, उससे भी एक छोटा भाई है नासिर शबीर, जो सी एम शॉप को फिज़िकली लोकल मार्केट में हैंडल कर रहे हैं। तो उन्हीं को मैंने मशवरा दिया कि हम इसको ना ऑनलाइन लेके चलते हैं, प्रमोशंस वगैरह मैं करूँगा अपने चैनल पे। अल्लाह अल्लाह पाक ने फेस वैल्यू तो बनाई हुई थी, तो उसको हमने उसी को ना चट्ठा मोबाइल हमारी चट्ठा मोबाइल हमारी शॉप का नेम है, जिसको हमने इन शॉर्ट लिखा सी एम शॉप।
हम्म।
उसके उसके लिए हमने बनाया C M shop dot P K, उसको मैंने बनाया वर्ड प्रेस पर।
अच्छा, यानी वो कॉमर्स
हमारी अपनी शॉप पे बेशुमार, हाँ जी, वो कॉमर्स पे, तो हमारी अपनी शॉप पे माशाल्लाह बेशुमार प्रोडक्ट्स मौजूद हैं। तो उन्हीं को मैंने लिस्ट किया यहाँ पे प्रॉपरली फ़ोटोग्राफी करने के बाद, और अपनी ही वीडियोज़ में उनकी प्रमोशन की, और अल्लाह का शुक्र अभी तक हमें पेड प्रमोशन नहीं करनी पड़ी।
अच्छा,
अपनी ही वीडियो से माशाल्लाह बहुत अच्छी जो है ना वो ऑर्डर्स वगैरह की जो है ना कलेक्शन हो जाता है।
हम्म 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 यानी जितनी ये चीज़ें आप दिखाते हैं वहाँ पे आजकल, वो चीज़ें आपकी शॉप पे दस्तयाब भी होती हैं।
जी बिल्कुल, हमारे अपने स्टोर पे अवेलेबल हैं और उनका पहले प्रॉपरली स्टॉक आता है, पहले उनको चेक करते हैं कि ये चीज़ मार्केट में ले जाने लायक है भी या नहीं, इससे हमारी जो ऑनलाइन ऑनलाइन जो हमारे कस्टमर्स हैं वो सेटिस्फाई होंगे भी या नहीं, पहले प्रॉपरली चेक किया जाता है, फिर उसके बाद मैं उसका रिव्यू करता
हम्म अगर किसी शख्स ने ई कॉमर्स का बिज़नेस करना हो तो उसे तो चाहिए पेड मार्केटिंग, उसके पास youtube चैनल नहीं होगा, तो पेड मार्केटिंग वाला पार्ट छोड़ के फ़र्ज़ किया उसको कोई स्टोर सेटअप करना है, आपके ख्याल में कितनी उसकी कॉस्ट आती है स्टोर सेटअप करने की? आपने साइट बनाई थी या बनवाई थी?
नहीं माशाल्लाह शहजाद भाई, अल्लाह पाक ने मुझे नॉलेज अता किया, ये सारा काम मैंने खुद ही किया था। स्टोर भी अपने खुद ही बनाया है, चैनल भी खुद ही बनाया है और अपना फिज़िकल स्टोर भी खुद ही बनाया है, और यहाँ तक कि पूरा स्टोर मैंने डिज़ाइन भी खुद ही किया है।
माशाअल्लाह। हम्म
आपने कई वीडियोज़ में देखा होगा मेरा स्टोर, वो सारा मैंने खुद ही डिज़ाइन किया है।
हम्म
तो आप बात कर रहे हैं कि प्रोडक्ट वगैरह का कॉस्ट कितनी आएगी, तो ये डिपेंड करता है उसकी नीश पे कि कि कौन बंदा क्या काम करना चाह रहा है, किस चीज़ को वो ऑनलाइन सेल करना चाहता है। अगर हमारी इस, इस गैजेट इंडस्ट्री की बात की जाए, अगर हमारे स्टोर की बात की जाए, तो आप ये काम बड़ी आसानी के साथ पाँच से दस लाख की इन्वेस्टमेंट में कर सकते हैं।
बिल्कुल ठीक है। टेक में gadgets में काम करने पाँच से दस लाख के इन्वेस्टमेंट से काम करना पॉसिबल है। ये क्या
जी स्टार्टअप ले सकते हैं आप, मतलब लिमिटेड स्टॉक मंगवा के स्टार्टअप आप इजीली ले सकते हैं।
हम्म हम्म ये काम कैसे करना चाहिए? क्या मोस्टली इन्वेंट्री किसी बंदे को ख़ुद बाय करनी चाहिए या जो पॉपुलर चीज़ें हैं वो चंद एक अपने पास बाय करके रखें इन्वेंट्री और बाकी सारी ड्रॉपशिप कर सकें? क्या बेटर है?
शहजाद भाई, ड्रॉप शिपिंग का तो मेरे पास नॉलेज कोई नहीं है, मैंने उसकी तरफ मैं नहीं गया हूँ। जैसे मैंने बताया कि मेरा छोटा भी हैंडल कर रहा है तो उसी को भेजते हैं, वो हर हफ्ते लाहौर जाता है और हाल रोड से ऑनलाइन शॉपिंग करता है होलसेल में, तो जहाँ पे उसे जो चीज़ अच्छी लगती है उससे मशवरा करता है, तो उसके बाद उसको हम ला के अपने सीएम शॉप पे पब्लिश करते हैं। इसका तो मुझे नॉलेज है, लेकिन ड्रॉप शिपिंग का मुझे नॉलेज नहीं है। फिज़िकल मार्केट में जाके बंदा खुद शॉपिंग करे, देखे प्रोडक्ट कैसी है, अपने बजट के हिसाब से क्वांटिटी उठाए, तो उसके बाद अपना वो सेटअप रेडी करे।
हम्म। अच्छा, आपने कभी आ, किसी और इन्फ्लुएंशियल दोस्त से कहा है कि आपकी वीडियो कर दे, इस पर आपकी चीज़ें दिखाए, यानी influencer marketing कभी करवाई हो दोस्ताना माहौल में?
नहीं शहजाद भाई, ऐसा अभी तक नहीं हुआ है। दो चार दोस्तों को मैंने चीज़ें भेजी हैं, उन्होंने खुद से रिव्यू किया है, लेकिन मैंने अभी तक किसी को
अच्छा, बिल्कुल ठीक है। मैं जानना चाह रहा था यानी सारी ताकत जो चल रही है, यानी सारी मार्केटिंग की ताकत जो चल रही है आपके अपनी चैनल की है, फ़िलहाल ना पीपीसी इस्तेमाल करते हैं ना influencer marketing आपने की है।
अल्लाह का शुक्र है अपनी ही फेस वैल्यू बड़ी है। जी बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र है शहजाद भाई, आपको बताया कि अल्लाह पाक ने फेस वैल्यू दी है, तो जितना काम लिमिटेड दायरे में रह के कर रहे हैं उतना ही कर रहे हैं, ज़्यादा इसको फैला नहीं रहे फ़िलहाल, क्योंकि छोटे भाई के पास माशाअल्लाह जो टीम सेटअप है वो आठ दस लड़के हैं, तो जितना काम वो कर सकते हैं उतनी ही प्रमोशन कर रहे हैं, ज़्यादा नहीं कर रहे।
अच्छा, ये शॉप को मैनेज करने में कौन कौन से मसाइल आपको दरपेश होते हैं? यानी मेरी नज़र में एक मसला ये है, हम भी काम करते हैं कुछ ई कॉमर्स का, ऐसे कामों के अंदर क्या मसला आता है, सपोर्ट के ऊपर काफ़ी मसाइल आते हैं, यानी कि उसको हैंडल करना, इतनी लार्ज क्वेरीज को हैंडल करना। आपके लिए कौन कौन से ऐसे मसले हैं जिनको आपने हैंडल कर लिया है और कौन से मसले हैं जिनको हैंडल भी करने की कोशिश कर रहे
शहजाद भाई फिज़िकल शॉप की बात कर रहे हैं ना आप?
हैं ऑनलाइन शॉप की?
ऑनलाइन शॉप में सर जी जो मसले हैं उसमें बंदे को ऑनलाइन स्टोर को रन करने का नॉलेज होना चाहिए, टीम मैनेजमेंट करना आना चाहिए, इन्वेंट्री का बैलेंस करना आना चाहिए कि कितना पैसा हवा है, कितना टीसीएस वालों के पास है, कितना इन्वेंट्री में पड़ा हुआ है, कितने ऑर्डर डिलीवर हो चुके हैं, इन सब की मैनेजमेंट, इसके लिए प्रॉपर उसको टीम रखनी पड़ेगी। और सबसे पहले खुद इन तमाम चीज़ों का नॉलेज होना ज़रूरी है। अगर उसे खुद को नॉलेज नहीं चीज़ों का तो फिर वो मार खाएगा।
हम्म। आपके पास इसके टीम मेंबर्स मौजूद हैं? अगर हैं तो कौन कौन से लोग हैं, किस किस रोल पे काम करते हैं?
शहजाद भाई, सीएम शॉप पे तीन लड़के हैं जो डीलिंग कर रहे हैं, ऑनलाइन ऑर्डर बुकिंग कर रहे हैं, वेबसाइट को हैंडल कर रहे हैं, व्हाट्सएप को हैंडल कर रहे हैं। दो लड़के हैं जो पार्सल पैकिंग करते हैं, दो लड़के डिलीवर करते हैं। टीसीएस के पास उनका पूरा सेटअप जो उन्होंने संभाला हुआ उन्होंने। बाकी जो छोटे भाई हैं वो पूरी टीम टीम को मैनेज कर रहे हैं और मैं उनकी प्रमोशन कर रहा हूँ।
बिल्कुल ठीक है। आप सीओडी पे सब ये ऑर्डर लेते हैं?
हाँ जी
सीओडी के अंदर रिटर्न्स आपको मिलते हैं जब जैसे किसी ने फेक ऑर्डर किया हो और उसके बाद कहे मुझे नहीं चाहिए?
जी, ये रेशो बनती है जो हमारा एक्सपीरियंस हुआ ढाई साल का, इसमें जो रेशो निकलती है ना शहजाद भाई, अगर सौ पार्सल गए हैं तो पाँच पार्सल का इशू रहता है। कभी बंदा अवेलेबल नहीं है, कभी वो कहता है मैंने लेना नहीं है, दो चार ऑर्डर फेक निकल आते हैं।
ठीक है। हम्म।
लेकिन हमारी जो टीम जो मैंने गाइड किया उनको जो उनको जो मतलब अपनी टीम को जो मैंने सिखाया है वो ये है कि आपने प्रॉपरली ऑर्डर को डन करना है, कंफर्म करना है, बंदे को अच्छी तरह वेरीफाई करने के बाद ही ऑर्डर आपने डिस्पैच करना है।
बिल्कुल ठीक है, ये बहुत मुनासिब रेशो है आपकी रिटर्न रेशो। हमने तो आज से पाँच छः साल पहले Pakistan में सर्दियों का मौसम था, पंजीरी बेचना शुरू की ऑनलाइन। ये एक हमारा समझ लीजिए का टेस्ट प्रोजेक्ट था छोटे भाई के लिए। तो पंजीरी में उनकी हुआ क्या, प्रॉफिट मौजूद था, लेकिन दो में से तीन में से एक ऑर्डर रिटर्न हो रहा था, वापस आ रहा था। अब चूँकि जब ऑर्डर सीओडी पे रिटर्न होता है, हमें तो शिपिंग की कॉस्ट पड़ जाती है, तो चार सौ रुपये बचत थी अब एक ऑर्डर में फ़र्ज़ किया, तो दो ऑर्डर्स के बाद बचत होगी आठ सौ रुपया, बल्कि दो दो सौ रुपये बचत थी, सॉरी दो दो सौ बचत थी पर ऑर्डर। और दो ऑर्डर जो पहुंच जाते थे इनसे चार सौ रुपये बचा, लेकिन जो एक रिटर्न हो गया उसने दो सौ रुपये खा भी लिया, तो यानी वो हमारे पास से खर्चा हो गया। इससे क्या हुआ कि अखराजात ऐसे हुए कि प्रॉफिट नज़र नहीं आया कहीं भी, लेकिन अगर कैलकुलेशन करें तो होना चाहिए था। जब तसल्ली से एक माह के बाद बैठे तो पता चला कि रिटर्न रेशो बहुत उनकी हाई है। फिर उनसे बोला कि आप इसके लिए कोई डेडिकेटेड पर्सन रखें जो इसको फॉलोअप करे, उनके जो ये राइडर्स होते हैं ना उनको फॉलोअप करे। कई बार राइडर्स बड़े झूठ बोलते हैं इस पर, वो कहते हैं आपका बंदा ऑर्डर पिक नहीं करना चाह रहा। हमारे हमारे साथ बेशुमार दफ़ा ऐसा हो चुका है कि वो कहते हैं कि आपका बंदा लेना नहीं चाह रहा, जबकि हमें उस बंदे की कॉल आ रही है भाई लेट क्यों है। फिर फॉलोअप करते करते ऑर्डर पहुंचना शुरू हुए और ये रिटर्न रेशो पहुंची टेन परसेंट पे, जो कि थर्टी थ्री परसेंट थी।
जब जब ये टेन परसेंट पर पहुंची तो तब समझ लीजिए प्रॉफिट इसका शुरू हुआ, तो वरना तो आपका प्रॉफिट ये खाली रिटर्न रेशो खा जाएगी। तो आपका माशाल्लाह फाइव परसेंट जो बहुत बेहतरीन।
इसमें शहजादी मैं कुछ ऐड करना चाहूँगा कि ये जो मैंने पूरा सेटअप बनाया, टीम बनाई, ऑर्डर की रेशो यहाँ तक लेके आया हूँ। इसमें जब कोविड आया था तो कोविड के फ़ौरन बाद मैंने अपनी शॉप स्टार्ट नहीं की थी। मैंने दो साल बीच में कपड़े का ऑनलाइन काम किया था।
अच्छा,
मतलब Lahore से Lahore में खुद जाता, हॉल रोड पे आज़म मार्केट में, वहाँ से मैं कपड़ा लेके आता था थान में, दो दो सूट के सेट में। उसको मैंने अपना Facebook पेज बना के मैंने सेल आउट किया था। तो ये मेरा एक्सपीरियंस वहीं पे हो चुका था। वहाँ पर मैं अकेला था, खुद ही डीलिंग करनी है, खुद ही माल लेके आना है, खुद ही पैक करना है, खुद ही सूट की कटिंग करनी है, खुद ही डिस्पैच करना है। तो ये मेरा जो वो जो एक साल का अरसा था ना, मैंने उस पर काफ़ी कुछ लर्न कर लिया था। तो उसके बाद दोबारा से हमने मोबाइल शॉप शुरू कर ली थी, क्योंकि कोविड के फ़ौरन बाद काम स्टार्ट नहीं हुआ था दुकानदारों का ना। आपको आपको नॉलेज होगा इस चीज़ का कि मार्केट बहुत ठंडी थी, उस तरह का माहौल नहीं बना था। तो मैंने इस वक्त सोचा कि मैं इसको ऑनलाइन करता हूँ, मैंने कपड़े वाला काम किया था। तो वो एक साल का जो मेरा एक्सपीरियंस था वो मुझे यहाँ पे बहुत काम आ रहा है। उसको देखते हुए मैंने ये प्रॉपर अपनी रेशो को कैसे कम करना है, जो ऑर्डर वापस आते हैं इन्हें डाउन कैसे करना है, ऑर्डर कंफर्म कैसे करना है अच्छी तरह। तो अल्लाह पाक ने बड़ा अच्छा नॉलेज दिया और अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छा बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है।
अच्छा, मुझे एक बात आपसे पूछनी है, बहुत अहम बात, वो ये है, आपके साथ कई और ऐसे लोकल शॉपकीपर्स दोस्त होंगे जिन्होंने कोविड नाइन्टीन में उनके कारोबार मुतासर लाजमी होंगे, शायद उन्होंने कुछ हाथ पांव मारे हों ऑनलाइन काम के, लेकिन मोस्टली लोग ऑफलाइन काम करते हैं, ऑनलाइन काम को पसंद नहीं करते। एक तो बात है पसंद क्यों नहीं करते, दूसरी बात ये लोग जब ऐसा काम स्टार्ट करना चाहें तो कर क्यों नहीं पाते? आप में ऐसी क्या चीज़ थी, कौन सा ऐसा स्पार्क था कि आपने इसको लर्न किया, प्रैक्टिस किया, चला लिया?
शहजाद भाई, हमारे Pakistan में जो सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की नीड है ना, ऑनलाइन काम करने के लिए, फ्रीलांसिंग करने के लिए, ई कॉमर्स करने, कुछ भी ऑनलाइन आपने करना है, फिज़िकल मार्केट से उठ के आपने जब ऑनलाइन जाना है, तो वहाँ पे जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, जो गैप आ रहा है, वो है बड़ों का तआवुन। घर के जो बड़े बुज़ुर्ग हैं, उन्होंने उन लोगों ने सारी ज़िंदगी दुकानदारियाँ की हैं, उनको वही काम अच्छा लगता है उनकी नज़र में, और वो कह वो, वो कहते भी ठीक है, क्योंकि उनके पास इस ऑनलाइन फील्ड का नॉलेज नहीं है। आपको कुछ ना कुछ करके दिखाना पड़ेगा, कन्विंस करना पड़ेगा, मनाना पड़ेगा। मेरा अपना एक कोलीग है, उसकी यकीन करें आप, वो ना वो इंतहाई परेशान है, उसकी शादी नहीं हो रही। जो उसका ससुर है वो ये कहता है कि आप ऑनलाइन काम छोड़ें, कोई फ़िज़िकल काम करें, कहीं पर नौकरी करें, फिर आपको रिश्ता दूंगा मैं। यहाँ पे आप अंदाज़ा लगा लें कि इतना इस लेवल का यहाँ पे ना मतलब ये गैप है, एज गैप कह लें या तालीम का गैप कह लें या सोच का फ़र्क कह लें। तो सबसे बड़ा गैप तो ये है कि बड़ों का तआवुन होना चाहिए। अगर बड़ों की सपोर्ट मिले, बुज़ुर्गों का तआवुन हो, तो जो नया बंदा जो ऑनलाइन काम करने जा रहा है, फिज़िकल मार्केट में आना चाहता है, फिज़िकल मार्केट से ऑनलाइन मार्केट में, तो उसको बड़ी सपोर्ट मिलेगी।
बिल्कुल ठीक बात है,
दूसरी चीज़ आपने पूछा कि भी उनको काम क्यों नहीं करना चाहिए, काम क्यों नहीं कर पा रहे। कुछ लोग देखा देखी में काम स्टार्ट कर लेते हैं। अब ना वो अपना पैशन देखते हैं, ना वो लोगों की ज़रूरत देखते हैं, ना वो मार्केट का ट्रेंड देखते हैं। तो मेरा मशवरा है जो भी आपने काम करना है पढ़ लिख के पहले देखें, अपने पैशन को झांके कि आप क्या कर सकते हैं, कितनी देर तक कर सकते हैं। उसके बाद मार्केट में लोगों की ज़रूरत को देखें, प्रॉब्लम को देखें, उसमें ट्रेंड है या नहीं। आप स्टॉक लें किसी चीज़ का फिज़िकल, आप आप ई कॉमर्स स्टोर बना लें, अपनी प्रोडक्ट पर वो लिस्ट कर लें, लेकिन उसकी मार्केट में डिमांड ही ना हो, लोगों को उसकी नीड ही ना हो, तो आप कैसे कामयाब हो?
बिल्कुल ठीक है। लेकिन क्या आपने कहीं से इसका कोर्स किया था ऑनलाइन मार्केटिंग का? जैसे आपने कपड़े बेचने शुरू किए शुरू में, तो कपड़े बेचने के लिए क्या माइंडसेट था जो आपने कहीं से ये माइंडसेट बनाया? किसी ऑनलाइन कोर्स को देख के या फिर आपने ऑफलाइन कोर्स किया या फिर वैसे लोगों की वीडियो से आप मुतासर हो कि आपने सोचा मुझे ये काम करना चाहिए?
शहजाद भाई, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि मेरी एक मोबाइल की शॉप थी, वहाँ पर मोबाइल हर वक्त तो नहीं कस्टमर खड़ा होता पास, डीलिंग आती है, सेल करते हैं, चले जाते हैं, उसके बाद फारिग बैठ जाते हैं।
हम्म।
तो अल्लाह पाक ने मुझे अक्ल सलीम अता की, तो मैंने अपने उस फारिग वक्त को मैंने बिल्कुल भी कभी ज़ाया नहीं किया है। हमेशा मैंने सेल्फ लर्निंग की है। मैंने कहीं पर फिज़िकल कोर्स नहीं किया, कोई ऑफलाइन कोर्स नहीं किया, किसी का ऑनलाइन कोर्स नहीं किया। माशाअल्लाह आप जैसे लोग बैठे हैं गाइड करने वाले, जैसे सर इमरान अली दीना है, शाम सरवर हैं, शहजाद भाई आप लोग हैं, तो आप लोगों को देखते हुए मैंने काफ़ी कुछ यहीं पे सीखा और इधर से सीख के मैंने ये सारा काम।
अच्छा, मेरे ज़हन में हमेशा से बात रहती है। मैंने कल परसों हमारे एक पॉडकास्ट रिकॉर्ड हुआ था एक बच्चे के साथ, बारह साल का बच्चा है। ये बारह साल का बच्चा सत्रह सौ डॉलर्स कमा रहा है गेम्स डेवलप करके, और बारह साल के बच्चे ने कहीं से कोर्स नहीं किया और जो ये काम कर रहा है उसका कहीं कोर्स होता ही नहीं है। अब ये मेरे ज़हन में सवाल ये हमेशा रहता है, जो लोग भी जानना शायद चाहते हैं कि वो कौन से लोग हैं, इनके अंदर कौन सा स्पार्क होता है। उन लोगों को कोई कोर्स नहीं चाहिए होता, अपने अंदर से कहीं लगन, कहीं थोड़ी सा करंट चाहिए होता है कि वो खुद से काम कर लेते हैं। मेरा ख्याल है जो बंदा सेल्फ मोटिवेटेड है ना, वो बंदा अपने रास्ते निकाल लेता है। अब यकीन कीजिए, हम खुद अपने पेड कोर्स देते हैं, लेकिन मेरी हमेशा से मैं लोगों से कहता हूँ कि मेरे भी फ्री कोर्सेज को आप प्रेफर कीजिए, मेरे पेड कोर्सेज को प्रेफर ना कीजिए। जो लोग फ्री में कहीं सीखते हैं ना, उनको एक्स्ट्रा माइल चलना पड़ता है, कहीं और रिसर्च करनी पड़ती है लंबी चौड़ी, वो टू दी पॉइंट काम नहीं कर पाते। और लोग जो टू दी पॉइंट काम नहीं सीखना चाहते, उनके पास एक तो देखिए नॉलेज बड़ा होता है, बड़ा सारा नॉलेज, तो मोस्टली वो जज्बात की वजह से शुरू करते हैं, तो जज्बात उनको आगे ले जाते हैं। जबकि टू दी पॉइंट जो सीखना चाहता है ना, वो बंदा चाहता है मुझे जल्दी जल्दी पैसे आ जाएं, बस उनकी नाकामी की सबसे बड़ी रीज़न यही है। आपने माशाल्लाह पहले काम भी कर रहे थे, उससे आपके अंदर जज्बा भी था, ये जज्बा स्पार्क है मेरे ख्याल में, माशाल्लाह ये ज़बरदस्त है।
जी शहजाद भाई, ये तो बात आपकी बिल्कुल ठीक है। बाकी जो आप कहते हैं कि जज्बा क्यों नहीं आ रहा, स्पार्क क्यों नहीं हो रहा, तो सोशल मीडिया में जो स्क्रोलिंग वाला ट्रेंड चल पड़ा है ना, इसने बेड़ा गर्क कर दिया, नौजवान नस्लों को स्टक कर दिया है। अगर ये स्क्रोलिंग वाला टाइम में से आधा घंटा निकाल के भी थोड़ी सी लर्निंग करें, कुछ अच्छा देख लें, कुछ सीख लें, कामयाब बंदों की जर्नी को देख लें, सिर्फ उनको उनको देख लें तो उनसे ही मोटिवेट हो जाएं। लेकिन ये जो स्क्रोलिंग है इसने बहुत ज़्यादा बेड़ा गर्क किया। आपका क्या ख्याल है इसमें?
सच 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 में ऐसा है। देखें बेशुमार लोग यहाँ पे ऐसे लगे हैं। अब मैंने पहली बार जब देखा tiktok पे, मैंने कभी इंस्टॉल नहीं की थी दो तीन साल पहले tiktok. tiktok पे कहीं हमारी वीडियो यकदम वायरल हुई, वहाँ पता चला इतनी बड़ी ऑडियंस है जो यहाँ पे इंगेज करती है। यानी लोग वहाँ बैठे हैं tiktok पे या facebook के ऊपर, स्पेशली वैसी वीडियोस वाले फॉर्मेट में जो स्क्रॉल करने पे आती हैं ऐसे। अब देखिए वो ऐसा चस्का लगा पड़ा है कि लोग अपने दूसरे जो मेन काम कर ही नहीं पाते। आप यकीन जानिए जो आपने बात की हंड्रेड परसेंट दुरुस्त इसलिए है, मेरे पास ना कुछ एग्जांपल्स भी ऐसी हैं। मेरे एक दोस्त, मैंने उनसे उनसे कहा आप सीखना चाहते हो, आपको गाइडलाइंस भी मिली हुई है, आपके पास वक्त जब फ्री होता है सीखने लगते हो तो क्या होता है? कहते हैं बस मैं कहता हूँ अच्छा सीखता हूँ तो थोड़ा सा करके बोर होता हूँ, फिर मैं स्क्रॉल करता हूँ कुछ वीडियोज़, फिर लगा रहता हूँ। यानी कहीं ना कहीं हमें नशे पे लगाया गया।
सही बात है, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
अच्छा, अगर किसी ने आज के दौर में youtube कंटेंट क्रिएटर बनना हो, इसको एज ए कैरियर चुनना हो, क्या ये एक बेहतर कैरियर आज भी है?
जी शहजाद भाई, आप किसी भी फील्ड में जाना चाहें, आपको उस चीज़ का नॉलेज है, और जैसे मैंने पहले बात की है, मार्केट का नॉलेज है, उस चीज़ के बारे में नॉलेज है, आपका एक्सपीरियंस है, आपके पास टाइम है और काम करने का जज्बा है, तो आप किसी भी फील्ड में कामयाब हो सकते हैं।
नहीं, मेरा मकसद ये था जैसे लोग कहते हैं ना, जैसे लोग कहते हैं कि आजकल youtube पे पैसे कमाने के चांसेस कम है, नए चैनल वायरल जल्दी नहीं होते या यहाँ पे ऑडियंस कम हो चुकी है, क्या यहाँ पे आज भी as a YouTuber career start करना उसमें पोटेंशियल है कि नए लोग यहाँ स्टार्ट कर सकें?
कोई भी काम इम्पॉसिबल नहीं है। जी बिल्कुल शहजाद भाई, कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते। मैंने वही बात की है कि अगर आपका चैनल वही वही चैनल कामयाब होगा जो आप कस्ट जो अपने व्यूअर को दिखाना चाहते हैं, जो अपने व्यूअर देखना चाहते हैं, उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करें, मार्केट में ट्रेंड को पकड़ें। अगर आप अपने शौक़ के मुताबिक वीडियोस बनाएंगे तो वो डेड पड़ी रहेंगी।
हम्म।
आपकी वीडियो देखने वाला बंदा वो वीडियो देखना चाहता है जो उसको पसंद है। तो आप अपनी अपने ऑडियंस को समझें, अपने पैशन को समझें, अपनी ऑडियंस को समझें और उनको उस तरीके से टारगेट करें। अगर उनको प्रॉब्लम है तो प्रॉब्लम का सोल्यूशन दें, किसी चीज़ की नीड है तो वो आप उनको प्रोवाइड करें, तो फिर आपका चैनल लाजमी ग्रो करेगा। और दूसरी बात, आप youtube को बिल्कुल अपना करियर बना सकते हैं। youtube पे सिर्फ मोनेटाइजेशन अर्निंग का सोर्स नहीं है। आप ब्रांड कोलैबोरेशन करें, आप अपनी ही किसी के प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहें वो आप कर सकते हैं, पेड प्रमोशन कर सकते हैं, अपना कोर्स लॉन्च कर सकते हैं। इस तरह के बहुत से काम आप youtube पे रहते हुए कर सकते हैं।
ये जो ब्रांड्स की प्रमोशन मिलती है, ये कितने पैसे कम अज़ कम से कितने पैसों तक की रेंज में Pakistan में यूट्यूबर्स को ऑफ़र करते हैं? मैंने काफ़ी सारी स्टोरीज इनकी सुन रखी हैं, लेकिन एक्चुअली ये क्या है, आप इसको क्या जानते हैं?
शहजाद भाई, ये तो डिपेंड करता है दो चीज़ों पे, आपके चैनल की ग्रोथ क्या है, आपके चैनल की वैल्यू क्या है, आपके फेस की वैल्यू क्या है। अगर एक बंदे के पास सौ सब्सक्राइबर हैं और एक बंदे के पास एक लाख सब्सक्राइबर हैं तो दोनों की प्रमोशन के रेट में फ़र्क तो होगा ना।
फ़र्क होगा।
तो जो और जो दूसरी चीज़ है वो है प्रोडक्ट की वैल्यू, कंपनी की वैल्यू, जो आपसे काम करवाना चाह रहा है उसकी वैल्यू क्या है, वो किस लेवल पे खड़ा है। तो इसमें अगर आप काउंट करें तो जैसे फ़र्ज़ करें एक एयरबड की प्रमोशन है, जब मैंने अपना चैनल शुरू शुरू में बनाया तो मैंने दस हज़ार में प्रमोशन भी की है, पचास में भी की है, लाख में भी की है। तो ये डिपेंड करता है आपके फेस वैल्यू, आपके चैनल की वैल्यू और ब्रांड की वैल्यू।
ओ, वैसे जो बड़े चैनल्स आपने जिनकी स्टोरी सुन रखी हो, इनमें से किसी ने सबसे बड़े चार्जेस किसी ब्रांड से लिए हों तो कितने पैसे लिए होंगे, यानी ताकि लोग ये तयन कर सकें कि मैं वहाँ तक पहुँच सकता हूँ।
शहजाद भाई, अगर मेरा एक्सपीरियंस के मुताबिक मैं बात करूं तो आप अच्छे चैनल पर, एक अच्छे youtube चैनल पर एक प्रमोशन के बीस तीस लाख रुपए भी आराम से ले सकते
हम्म। मैंने भी वैसे ना सेम स्टोरी सुनी थी, चंद एक जो ऐसे लोग हैं और वाकई वो चार्ज कर रहे हैं इतने पैसे, बीस से तीस लाख रुपए चार्ज करते हैं एक ब्रांड को प्रमोट करने के लिए। ये सच है। यानी आज अगर लोग ऐसा कंटेंट स्टार्ट करें, मेरा ख्याल है अगर youtube स्टार्ट सिर्फ youtube ना करें, वो वही सारा कंटेंट tiktok पे, इंस्टाग्राम पे, facebook के ऊपर इस्तेमाल करें, ये सारे प्लेटफॉर्म्स पे वायरल हो।
बिल्कुल बिल्कुल शहजाद भाई, आप सही कह रहे हैं। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। शॉर्ट कंटेंट से स्टार्टअप लें, लॉन्ग वीडियोस पे बाद में आएँ। अब आप हमारे पास तो बहुत से सोर्सेज आ चुके हैं, पहले खाली youtube थी, अब tiktok की है, इंस्टाग्राम की रील्स हैं, tiktok वीडियोज़ हैं, उसके बाद लिंक्डइन पे आप काम कर सकते हैं, वहाँ पर आपको बड़ा अच्छा बिजनेस मिल सकता है, कोलेब्रेशन मिल सकती है, ब्रांड मिल जाते हैं। तो आप शॉर्ट कंटेंट बनाएं, शॉर्ट के बाद आप अपने लॉन्ग वीडियोज़ पे आ जाएँ।
बिल्कुल ठीक है। अच्छा, आपके बच्चे कितने हैं?
मेरे माशाल्लाह तीन बच्चे हैं, जिसमें दो बेटे और एक बेटी।
माशाल्लाह। सबसे बड़े बच्चे की एज कितनी है?
बेटी की एज है मेरी माशाल्लाह बारह साल और बेटा एक पाँच साल का है और एक आठ साल का।
अच्छा माशाल्लाह। अगर अपने बच्चों को आप कुछ बनाना चाहें कल को कि मैं इनको गाइड करूं, इस कैरियर को चुने, आप क्या कैरियर कहेंगे उनको, ये कैरियर चुने?
जी इंशाअल्लाह उनको आईटी की तरफ ही लेके आना है और ऑनलाइन वर्ल्ड में ही उनको इंट्रोड्यूस करवाना है, यही प्लान है। बाकी जो अल्लाह पाक का हो।
बिल्कुल ठीक है। मेरी ना बड़ी शदीद ख्वाहिश थी कि मेरा बच्चा, जो बड़ा बच्चा स्पेशली, उसके साथ बड़ी उम्मीदें वाबस्ता होती हैं कि बड़ा बच्चा मेरा आईटी की फील्ड में जाए, ये चुने, इसको पसंद करे। ऐसा ना हो, कई बार होता है ना बाप का कारोबार होता है, बच्चे पसंद नहीं करते, कुछ और करना चाहते हैं।
सही बात।
लेकिन दूसरी तरफ मेरी यही ख्वाहिश थी कि मैं बच्चे को फोर्स ना करूं।
यकीन कीजिए पिछले दो साल से ना मेरे पीछे वो पड़ा था कि पापा मुझे ना प्रोग्रामिंग सीखनी है, तो मैंने ना कहा अच्छा सिखा देंगे। दो साल उसने मुसलसल कहते कहते खुद से सीख ली। अब इससे अंदाज़ा मुझे हो गया कि चलिए उसकी इन्वॉल्वमेंट तो हो गई है ना। अब वो माशाल्लाह प्रोग्रामिंग कर रहा है, उसकी एज सिक्सटीन है तो प्रोग्रामिंग कर रहा है वो।
माशाअल्लाह
तो अब नेक्स्ट ये है कि जैसे उसकी तालीम थोड़ी सी ज़रा बेटर होगी और भी, तो मेरी ख्वाहिश है उसको फिर प्रॉपरली कहीं ट्रेनिंग दूँ, उसको उसको कैरियर भी ये पसंद है आईटी का तो ये ज्वाइन करे। यानी हमारे ना होता है ये वालिदैन के ख्वाब होते हैं कि हम अपने बच्चों को कुछ बेटर जगह पे लेके जाएं जहाँ पे वो डिस्कवर करें कुछ नई चीज़ें, मॉडर्न चीज़ें, बेटर चीज़ें, लेकिन शायद बच्चे पसंद ना करें। तो अगर बच्चे पसंद कर लें बड़ी खुशी मिलती है। आईटी की फील्ड ना फैसल भाई ऐसी है, मेरे ना इसमें चौबीसवां साल है, इसमें बच्चे पैदा हो के जवान हो के कई बच्चों ने शादी भी कर ली। मेरा एक बच्चा है उसने तेईस साल की एज में शादी की थी, दैट मीन्स कि वो बच्चे ने शादी भी, बच्चे पैदा होकर शादी भी कर लेते हैं। चौबीस साल की एज में यकीन कीजिए ये जो लास्ट मैंने चौबीस साल गुजारे, मुझे आईटी से कोई भी मलाल नहीं है। और मैं अपने दोस्तों से कहता हूँ यार शायद ही आपके इर्द गिर्द कोई ऐसा बंदा होगा जो अपने काम से मुतमईन हो, वरना जिससे पूछेंगे ना जो काम कर रहा है वो कहता है यार मैं इससे हैप्पी नहीं, कुछ नया काम मिले मुझे जिसमें बड़ा पैसा मिले, कुछ और चीज़ें। तो दैट मीन्स कि आईटी ने वाकई कई लोगों को हैप्पी किया है, ये गुड कैरियर है। तो अल्लाह खैर करे इंशाअल्लाह आपके बच्चे बड़े हों, मॉडर्न इस फील्ड में जाएँ, इसको चुनें।
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह।
अपने आपका कज़न, आपको पता है आपका कज़न मेरा शागिर्द भी है।
मेरा कज़न आपका शागिर्द भी है, फैसल रहमान की बात कर रहे हैं आप?
जी जी, फैसल रहमान की बात कर रहा हूँ।
हाँ जी हाँ, मेरा कुलीग है माशाअल्लाह, कज़न भी है, कुलीग भी है।
अच्छा माशाअल्लाह। फैस फैसल रहमान ने किया था, हमारे साथ रिकॉर्डिंग की हुई थी, तो इन्होंने माशाअल्लाह गेस्ट पोस्टिंग से पैसे कमाते हैं।
हाँ जी, मेरे साथ ही होते हैं माशाअल्लाह।
अच्छा आप साथ ही होते हैं ना, वो कहते थे स्टूडियो में भी हम साथ अक्सर बैठे होते हैं।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी
अच्छा मुझे एक बात बताइएगा, आपने फैसल रहमान अपने कज़न की वो सारी स्टोरी देखी है? मैंने पढ़, मैंने सुनी है, आपने देखी है, आपको लगता है गेस्ट पोस्टिंग आज की दुनिया में,
जी, सब कुछ, हाँ जी, सब कुछ सामने है, खुली किताब की तरह सामने है सब कुछ।
आपको लगता है आज के दौर में बच्चों को ये चीज़ सीखनी चाहिए, गेस्ट पोस्टिंग
शहजाद भाई, मैंने जो पहले बात की है कि पैशन है, काम करने का जज्बा है और मार्केट का नॉलेज है तो लाजमी करें।
लाजमी करना चाहिए?
देखा देखी में काम नहीं करना चाहिए, देखी में ना करें।
भेड़ चाल में बंदा कर नहीं सकता। ये फैसल रहमान ने फ्री कोर्स किया था हमारे youtube channel से। ऐसे बेशुमार बच्चे Pakistan के पचास हज़ार से एक लाख बच्चे हैं Pakistan में जिन्होंने फ्री youtube से सीखा, जस्ट वहाँ से पैसे कमाना शुरू कर दिए। तो यानी यानी जिसको तो पैशन था ना, उस बंदे को फिज़िकली मेरे पास आके लर्न भी नहीं करना पड़ा।
वो तो जस्ट उनको थोड़ी सी गाइडलाइन मिल जाए, बाकी खुद ही रिसर्च करते हैं, काम कर लेते हैं। जैसे आपने किया ना,
बस ट्रैक पे डालने वाली बात होती है, बस ट्रैक पे डाल दें तो बच्चा चल पड़ता है।
बिल्कुल सही बात है। अब देखिए जैसे आपने काम किया ना, तो आपको जस्ट गाइडलाइन थोड़ी सी चाहिए थी, कोई सिमत मिल जाए, आपकी सिमत मिल गई, बाकी आपने रिसर्च की, काम कर लिया। फैसल भाई, नेक्स्ट क्या करना चाहते हैं आप? क्या आपको मज़ीद इससे बड़ा कारोबार करने का और कोई आइडिया मौजूद है आपके ज़हन में? अगर है तो क्या किस तरह का काम करना चाहेंगे?
शहज़ादे फ़िलहाल तो माइंड में कोई आइडिया नहीं है, इसी को लेके चल रहे हैं, इसी को एक्सपेंड कर रहे हैं, अपने ई कॉमर्स को थोड़ा एक्सपेंड करने की तैयारी है और चैनल को मज़ीद ग्रो करने की तैयारी है। पहले मैं लिंक्डइन पे नहीं था, इतना नॉलेज नहीं था उसका, पहले उसको लर्न किया, अब मैं लिंक्डइन पे आ गया हूँ। तो ब्रांड कोलैबोरेशंस, पेड प्रमोशंस और कंपनियों के साथ काम करने का।
हाँ, बिल्कुल ठीक है। यानी एक तो आपका ई कॉमर्स है, वैसे मेरे ज़हन में बड़ा आइडिया था पहले, लेकिन अब इतना वो होता है ना, काफ़ी ब्रांड्स आ चुके हैं चाइना के। मैं ना, आप शायद नहीं जानते, मेरे पास था इलेक्ट्रॉनिक्स से, और मुझे जो ऑडियो वाली चीज़ें होती हैं ना, ऑडियो साउंड सिस्टम वगैरह बनाना मुझे खुद आता है, और मैं इसमें काफ़ी एक्सपर्ट था।
हाँ जी।
तो मेरे ज़हन में बड़े आइडियाज़ थे, मैं अपना ज़ाती कोई अपनी प्रोडक्ट लॉन्च करूं जो ज़बरदस्त से वूफर्स, सब वूफर्स लॉन्च करूं, लेकिन रश पड़ गया मार्केट में। अब तो ये पॉसिबल है कि चाइना से आप अपने नाम से प्रिंटेड वहाँ से चीज़ें मंगवा सकते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपका ऐसा कहीं प्लान है कि चाइना से इंपोर्ट करें और उसे अपने नाम से ब्रांड करें?
जी अभी बात हुई है फैसल रहमान की, तो उनके साथ ये डिस्कशन चलती रहती है। कल भी हमारे साथ यही बातें हो रही थी, उनके साथ बैठे हो कि अपना कोई जो है ना ब्रांड, अपनी कोई प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं मार्केट में। अगर प्रोडक्ट नहीं करना है तो कोई ऐप लॉन्च कर देते हैं, कोई सॉफ्टवेयर लॉन्च कर देते हैं जिसमें लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो। तो प्लानिंग चल चल रही है, बाकी अल्लाह ताला खैर करेगा।
बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला, बिल्कुल। फैसल भाई, आप माशाअल्लाह मोटिवेशन है बहुत सारे लोगों की, आपको बहुत सारे लोग पसंद करते हैं, फॉलो करते हैं। आपको अल्लाह सलामत रखे, आपको तंदुरुस्ती सेहत अता करे। आप इन सारे दोस्तों के लिए जो आपको सुन रहे हैं, इनके लिए कैरियर की ग्रोथ के लिए क्या एडवाइस देंगे?
मैं इनको एडवाइस ये देना चाहूँगा कि अपने साथ सबसे पहले अपने साथ मुखलिस रहें, उसके बाद अल्लाह ताला की ज़ात का खौफ अपने दिल में रखें। कोई भी काम करने जा रहे हैं, don't use wrong way to achieve right mean. किसी भी नेक मकसद को हासिल करने के लिए बुरा रास्ता इख्तियार मत करें। जैसे पहले हमने बात की कि watch time, subscribers, followers, likes ये ख़रीदें नहीं, उनको जीतें। और जो भी आप काम करने जा रहे हैं, जिस भी फील्ड में जा रहे हैं, उसका पहले प्रॉपरली आप उसकी लर्निंग करें, उसको जानें, उसकी डेप्थ को समझें कि उसकी वैल्यू है भी या नहीं, उसका फ्यूचर क्या है, उसमें कितना पोटेंशियल है, उसके बाद ही आप उस फील्ड में छलांग लगाएं। तो इंशाअल्लाह आप कामयाब होंगे, नाकामी आपको नहीं मिलेगी।
बहुत शुक्रिया फैसल साहब आपका। आपने यकीन कीजिएगा बहुत ही मज़ेदार किस्म की एडवाइस दी है। डिपेंड करता है जो लोग इसको समझ सकें। जो स्पेशली आपने सबसे पहले कहा कि सबसे पहले किसी को चाहिए अपने साथ मुखलिस हो। अगर किसी को इसकी समझ आ गई तो यकीन करें कहीं ना कहीं मंजिल पे पहुंच जाएगा। ये बहुत गहरी बात थी। फैसल भाई बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया हमारे शो में तशरीफ़ लेके आने का। मेरी ख्वाहिश है कि हम और भी बातें करते रहें, इंशाअल्लाह आपसे राब्ता कायम रहेगा।
इंशाअल्लाह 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 ज़िंदगी रही तो मुलाकातें हज़ार।
तो इंशाअल्लाह। Lahore में अब जब भी आए तो मेरी सब दोस्तों से पहले रिक्वेस्ट होती है कि आपका मेज़बान सिर्फ एक होना चाहिए, वो मैं। तो इसलिए मुझे हमेशा खिदमत का मौका दीजिएगा, इंशाअल्लाह मिलेंगे, हम और चीज़ें शेयर करेंगे और जो नया एक्सपीरियंस होगा दोस्तों से यहाँ पे शेयर करेंगे, ताकि शायद दो चार पाँच दस जितने भी दोस्त चाहें उससे मोटिवेशन लें, कोई उसमें सिमत ढूंढें और कुछ नया काम कर सकें। बहुत शुक्रिया आपका। इंशाअल्लाह दोस्तों हम इंशाअल्लाह बहुत जल्द नए किसी पॉडकास्ट में किसी नए दोस्त के साथ आएंगे जिनका एक्सपीरियंस फैसल साहब की तरह का होगा, जिनके पास ये ऐसे का तजर्बा हो कि ऑनलाइन काम कैसे करना है, जो इस काम से गुजर चुके हो। आज माशाल्लाह मुझे इसका आइडिया नहीं था बिल्कुल कि फैसल भाई ऑनलाइन सेल भी करते हैं, यकीन कीजिएगा मुझे इसका आइडिया नहीं था। मेरा आज प्लान था कि हम करेंगे youtube के मुतल्लिका करेंगे, लेकिन जब ये चीज़ आई तो मेरा ख्याल था इस पर लाजमी हमें बात करनी चाहिए। उसकी वजह मैं डोमेस्टिक ई कॉमर्स पे बात करना चाहता हूँ हमेशा। आप देखें Pakistan में छोटा सा एक बिज़नेस लॉन्च कर लें, छोटा सा माइक्रो लेवल का, आपको लाख दो लाख पे दे देगा कमा के। ये छोटा सा बिजनेस भी कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल था इसकी ग्रोथ के लिए काम करना चाहिए। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आएंगे नए पॉडकास्ट में नए गेस्ट के साथ और मिलेंगे नई न्यूज़ से, नए स्किल से, नए एक्सपीरियंस से। तब तक लिए दोस्तों अल्लाह हाफिज़।